जब स्ट्रिंग के सारे कनेक्शन कंप्लीट हो जाते हैं, कनेक्शन कर लिए जाते हैं, और स्ट्रिंग के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं उसका हमने पहले वीडियो बनाया है, तो आप उसको देख सकते हैं। तो इसके कनेक्शन होने के बाद हमें स्ट्रिंग मॉनिटरिंग बॉक्स में कनेक्शन करने पड़ते हैं। तो देखिए ये स्ट्रिंग मॉनिटरिंग बॉक्स है और सभी स्ट्रिंग के जो वायर्स हैं कनेक्शन होने के बाद वो वायर्स यहाँ पर आ रहे हैं इस स्ट्रिंग मॉनिटरिंग बॉक्स में। तो ये 24 स्ट्रिंग के लिए होता है, तो इसमें हमारे 20 स्ट्रिंग के वायर्स आ रहे हैं और जो नीचे ब्लैक वाला पाइप है उसी में हमारे सभी स्ट्रिंग के वायर्स आ रहे हैं। देखिए यहाँ पर हमने जो पाइप है वो ऊपर की साइड जहाँ निकाली, ये अंडरग्राउंड पाइप है और जहाँ पर स्ट्रिंग लगी हुई है वहाँ पर हमने इस पाइप को निकाला हुआ है बाहर की साइड। और देखिए इसी में सारे पाइप जो वायर्स हैं वो आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो हमारे पीछे की साइड जो लाइन है उसमें जो स्ट्रिंग है और जो सामने वाली जो स्ट्रिंग है सभी के वायर्स इसमें आ रहे हैं। इसमें हमारे ट्वेंटी मॉड्यूल जो ट्वेंटी स्ट्रिंग है उसके वायर्स आ रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद जो हमारी ये लाइन है, जिस इस लाइन में हमारी स्ट्रिंग मॉनिटरिंग बॉक्स लगी हुई है उसके जो वायर्स हैं वो देखिए यहाँ से आ रहे हैं, जो परलिंग है उसमें रखे हुए हैं। और यहाँ से जो पतला वाला पाइप है, पतले वाले पाइप की सहायता से ये जो वायर्स हैं वो यहाँ तक आ रहे हैं। तो सभी वायर्स को एक जगह इकट्ठा कर लिया जाता है। यहाँ पर हमने सभी वायर्स को इकट्ठा कर लिया। इसके बाद हमें सभी वायर्स को निकाला जाता है, कौन सा वायर हमें कहाँ रखना है। तो यहाँ पर जो हमारी स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग मॉनिटरिंग बॉक्स है, वो दो पार्टों में है। एक नेगेटिव साइड अलग कनेक्शन करने हैं और पॉजिटिव साइड हमें अलग कनेक्शन करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये जो साइड है ये नेगेटिव साइड है, तो हमें क्या करना होगा, इस वायर्स को टाई की सहायता से अच्छे से ड्रेस करना होगा। और उसके बाद हमें जो नेगेटिव वायर, देखिए यहाँ पर जो है नेगेटिव कनेक्शन है और यहाँ पर नंबर डला हुआ है, देखिए इस प्रकार से नंबर डले हुए हैं, कौन सा वायर हमारा कहाँ आना है। उसी प्रकार से जो हमने वायर डाले थे उसमें भी फेरुल लगे हुए हैं। देखिए ये जो फेरुल हैं वो लगे हुए हैं, तो हमें उसी हिसाब से इन वायर्स को वहाँ पर निकालना होगा। तो देखिए हम क्या करते हैं, जहाँ पर जिसके सामने जो वायर्स कनेक्ट हो रहा है तो उसी के सामने हम वायर्स को ड्रेसिंग करते जाएंगे और जो वायर्स के सामने जो कनेक्टर लगे हुए हैं उन वायर्स को वहाँ पर निकालते जाएंगे। तो इसी प्रकार से हमें सभी वायर्स को निकालना होगा बिल्कुल सामने जहाँ पर हमारा कनेक्टर लगे हुए हैं, एम सी फोर कनेक्टर लगे हुए हैं, जो से नंबर का कनेक्टर है वही नंबर के वायर्स हैं, हमें उसके सामने रखना है और इस टाई की सहायता से हमें वही वायर निकालना होगा, जिससे ये ड्रेसिंग अच्छे से होगी और देखने में भी अच्छा लगेगा। तो देखिए हमने जिसके सामने जो सा वायर आ रहा था उसको निकाल लिया है। इसके बाद ये वाला जो है वो पॉजिटिव साइड है, तो यहाँ से हम सारे पॉजिटिव वायर इस साइड लेंगे वहाँ पर हमने सभी नेगेटिव वायर को लिया है और इस साइड हम सारे जो पॉजिटिव वायर हैं उनको इस साइड निकालना होगा और यहाँ तक हम इसको टाई की सहायता से ड्रेस करके आएंगे। और इसके बाद यहाँ पर देखिए जो भी कनेक्टर हमारा जिस नंबर का जो कनेक्टर है वो यहाँ पर होगा, उस नंबर के कनेक्टर में जो फेरुल डले हुए हैं वो वाले वायर हमें उसके सामने निकालना होगा। जिस तरह हमने नेगेटिव साइड निकाला है उसी तरह से हमें पॉजिटिव साइड भी निकालना होगा। तो देखिए यहाँ पर सभी जगह से इस वायर को निकाल लिया है हमने इसी तरह से। और इसके बाद हम टाई की सहायता से अच्छे से ड्रेस करते जाएंगे, जिससे ये बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। और इन वायर्स को अभी हम काटेंगे नहीं, जब इनको बाद में काटना पड़ता है। अभी कुछ लंबे वायर रहते हैं, एक्स्ट्रा रखे जाते हैं, जब हम वायर्स को डालते हैं तो कुछ एक्स्ट्रा इनको रखा जाता है कि सारे वायर्स हमारे जो हैं वो प्रॉपर आ जाएं और कुछ जो भी फिर एक्स्ट्रा होते हैं उसको बाद में काट लिया जाता है। तो देखिए सभी वायर्स को हमने इस प्रकार से निकाल लिया है और यहाँ पर जो भी कनेक्टर है उसके सामने हमने सभी वायर्स को निकाला हुआ है। अब इसके बाद क्या करना होगा, इसके जो कनेक्शन है वो करने पड़ते हैं, तो वो हम आपको बताते हैं कि इसके कनेक्शन हैं वो कैसे किए जाते हैं। तो देखिए ये जो वायर्स हैं जब निकल के आ जाते हैं हमारे सामने, उसके बाद हमें क्या करना होता है, इन वायर्स को एक शेप देना होता है कि देखिए यहाँ पर हमने जो वायर्स हैं उनको घुमा के कनेक्टर में देखा लगा के, तो इतना साइज़ के हमने वायर को छोड़ा है जिससे ये देखने में अच्छे लगें। देखिए यहाँ पर हमने इस प्रकार से वायर्स को लिया है और सभी वायर्स को एक जैसा काट लिया था। सभी वायर्स को एक जैसा काट लेते हैं। उसके बाद ये जो वायर्स काटने के बाद फिर हमें इनमें कनेक्टर को लगाना होता है। तो देखिए ये सभी वायर्स को इस सेम काटा हुआ है, एक जैसा काटा हुआ है, जिससे ये देखने में अच्छे लगें। ठीक है, तो इसके बाद हमें जो इसमें कनेक्टर लगाना होता है, तो देखिए यहाँ पर जो हमने कैसे शेप दिया है, यहाँ पर ऐसे नाप लेते हैं वायर को और उसके बाद हम इसको बाद में एक वायर को कट कर लेते हैं। फिर उसी के हिसाब से हम सब वायर्स को कट कर लेते हैं, जिससे सभी की जो साइज़ है वो प्रॉपर रहता है, बराबर रहता है। तो देखिए इसमें जो हमारे जो कनेक्टर लगे हुए हैं वो SMB में नेगेटिव कनेक्टर लगे हुए हैं। तो ये जो वायर्स हैं वो हमारे पॉजिटिव वायर हैं। तो यहाँ पर हमें पॉजिटिव कनेक्टर इन वायर्स में लगाना होगा। तो ये भी हमने आपको वीडियो बनाया है कि किस प्रकार से इनको कनेक्टर में लगाया जाता है, तो वो आप देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए ये नेगेटिव साइड है, इसी प्रकार से जो पॉजिटिव साइड किया हमने, इसी प्रकार से हम वायर्स को एक वायर्स को लेते हैं और नाप लेते हैं कनेक्टर तक कितना अच्छा लग रहा है, कितना सही रहेगा, फिक्स रहेगा, तो उतना एक वायर को काट लेते हैं। फिर एक वायर को के साइज़ का सभी वायर्स को एक जैसा काट लेते हैं। इसके बाद नेगेटिव वायर में नेगेटिव कनेक्टर को लगा के जो SMB में पॉजिटिव कनेक्टर लगे होते हैं उसमें कनेक्ट कर देते हैं। और कनेक्ट होने के बाद जो SMB है वो इस प्रकार से दिखाई देती है। इसको आप और भी अच्छा बना सकते हैं।
तो दोस्तों आज के लिए इसमें इतना ही, और अब हम आपको जो नेक्स्ट पार्ट लेके आएंगे उसमें बताएंगे कि ये SMB से जो स्ट्रिंग मॉनिटरिंग बॉक्स से जो केबल है वो हमारी पीसीयू तक कैसे जाती है, सब स्टेशन तक कैसे जाती है और कैसे कौन सी केबल जाती है वो हम आपको इसमें बताएंगे और किस प्रकार से इसको डाला जाता है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता हो तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर कोई भी सुझाव है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि हम आपको इस प्रकार की वीडियो लाते रहेंगे जो आपको बहुत काम आ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही।